Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज के इस वीडियो में मैं 19 मार्च के संविदा एग्जाम का एनालिसिस करूंगा। गणित में आए हुए सभी सवालों को हम डिस्कस करेंगे और उन सवालों से आपको कुछ ना कुछ सीखने को, बहुत कुछ सीखने को आपको मिलेगा। और जो छात्र गणित में कमज़ोर हैं, जिनकी Maths वीक होती है, वो भी मेरे इस यूट्यूब चैनल से जुड़ सकते हैं और बिल्कुल बेसिक से धीरे धीरे कॉन्सेप्ट सिखाकर मैं आपको एक बहुत बड़े लेवल तक लेकर जाऊँगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की क्लास शुरू करते हैं। आपके सामने दो क्वेश्चन लिखे हुए हैं। क्वेश्चन है 125 के 30% प्लस 300 के 45% बराबर क्या होगा। तो आप इसको क्या लिखोगे, 125 का मतलब गुणा 30% 30 बटे सौ, है ना। इस प्रतिशत मतलब प्रत्येक सौ, सौ से भाग, प्रतिशत हटेगा नीचे सौ आ जाएगा, प्लस 300 का मतलब गुणा 45 बटे सौ, प्रतिशत हटेगा सौ से हम भाग देंगे। तो देखो जीरो से जीरो कट गया, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस बचा दो पचम पच्चीस, ठीक है। यहाँ पर दो जीरो से दो जीरो कट गए। अब आप पैंतालीस का तीन में गुणा करो तो तीन पाँच एक, पंद्रह की पाँच हासिल एक, तीचों को बारह और एक तेरह, कितना आ गया एक सौ पैंतीस प्लस देखो पच्चीस तिया पचहत्तर, ये हो गया आपका पचहत्तर बटे दो। अब पचहत्तर के आधे, पचहत्तर के आधे होते हैं आपके सैंतीस दशमलव पाँच, है ना। दो तीन छः बचा एक, दो सत्ते चौदह बचा एक, उतारा शून्य लगाया दशमलव दो पंचे दस। अब सैंतीस दशमलव पाँच में आप एक सौ पैंतीस जोड़ो तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो पाँच ज्यों के त्यों दशमलव सात पाँच बारह की दो, तीन तीन छः और एक सात, एक सौ बहत्तर दशमलव पाँच इस क्वेश्चन का आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यदि तीन की घात दस गुणे सत्ताईस का वर्ग बराबर नौ का के ऊपर दो की घात गुणे तीन के ऊपर एन हो तो एन का मान ज्ञात कीजिए। तो इस तरफ भी मैं पूरे क्वेश्चन को तीन में बदलूंगा, इस तरफ भी मैं पूरे क्वेश्चन को तीन में बदलूंगा, यहाँ पर भी पूरा तीन में बदलेगा। ध्यान से देखो, तीन की घात दस, सत्ताईस को मैं लिख सकता हूँ तीन तर का नौ तिया सत्ताईस, है ना, तीन का घन और ऊपर दो की पावर। नौ को मैं लिख सकता हूँ तीन का वर्ग और इसके ऊपर तीन का वर्ग कितना हो गया नौ, इसके ऊपर दो की घात गुणे तीन के ऊपर एन की घात, ठीक है। तो ये हो गया तीन की घात दस गुणित, अगर पावर के ऊपर पावर हो, it means अगर ए के ऊपर एम की घात है और इसके ऊपर अगर एन की घात है तो एम और एन का आपस में गुणा हो जाएगा। It means ये हो जाएगा ए के ऊपर एम गुणा गुणा में एन, तो इन दोनों का गुणा हो गया तो तीन दूनी छः बराबर दो दूनी चार, तो तीन की घात चार गुणे तीन की घात तीन की घात एन। अब अगर लिखा है ए की घात एम गुणित ए की घात एन, अगर आधार समान है तो गुणा में घातें जुड़ जाती हैं, इसका मतलब हो जाएगा a to the power m plus n. देखो ए की जगह पर यहाँ पर तीन है, ए की जगह पर तीन है, आधार समान हो गुणा में तो घातें जुड़ जाती हैं, तो दस और छः हो गया सोलह, तो तीन की घात सोलह यहाँ पर भी आधार समान है तो तीन की घात हो जाएगा चार प्लस एन। तो मैंने बोला था ये पूरा, ये भी तीन की पावर बन गया और ये भी तीन की पावर बन गया। और जब आधार समान हो, कहने का मतलब ए की पावर एम है और ए की पावर एन है, आधार समान हो तो डायरेक्ट घातों की तुलना कर सकते हैं। तो 16 बराबर चार प्लस एन, ये चार ट्रांसफर होकर इस तरफ आएगा तो 16 माइनस चार, सोलह में से चार गया बारह, बारह बराबर एन। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बारह। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, दूसरे लोगों तक शेयर जरूर कर दीजिएगा। मैं अपने यूट्यूब चैनल पर कमज़ोर छात्र जो हैं गणित में, उनको मैं बहुत कुछ सिखाऊंगा, आपको दावा करता हूं। बस आप मेरे यूट्यूब चैनल से जुड़े रहिए और जहां कहीं पर भी समझ में नहीं आता तो आप वीडियो को थोड़ा इधर उधर कर लीजिए। इसमें तीन कॉन्सेप्ट लगे हैं, ये वाला, ये वाला और ये वाला, ठीक है। तो इसका आंसर कितना है, बारह। अगला सवाल ये रहा आपके सामने। क्वेश्चन है, एक वस्तु को 25% की हानि पर चौरासी सौ रुपये में बेचा जाता है, तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करो। तो क्रय मूल्य को हम बोलते हैं कॉस्ट प्राइस। जिस भी कीमत पर किसी वस्तु को खरीदा जाता है उसे कहते हैं हम कॉस्ट प्राइस। और विक्रय मूल्य को बोलते हैं सेलिंग प्राइस। जिस कीमत पर वस्तु को बेचा जाता है उसे कहते हैं विक्रय मूल्य, सेलिंग प्राइस। मान लो ये पेन मैंने बीस रुपए का खरीदा स्टेशनरी की शॉप से, तो बीस रुपए मेरे लिए क्रय मूल्य हो गया। दुकानदार ने बीस रुपए का पेन मेरे लिए बेचा तो वो उसके लिए सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य हो गया, है ना। तो कॉस्ट प्राइस इनने बोला पच्चीस प्रतिशत की हानि पर चौरासी सौ रुपये में बेचा जाता है। तो कहने का मतलब जो आपका क्रय मूल्य होगा ना वो हमेशा हंड्रेड परसेंट होगा। क्रय मूल्य को आप हमेशा कितना मानकर चलोगे, हंड्रेड परसेंट। अब अगर पच्चीस परसेंट की हानि पर बेचा, it means पचहत्तर परसेंट में बेचा। अगर पच्चीस परसेंट के प्रॉफिट पर बेचा होता तो सौ में पच्चीस प्लस करो एक सौ पच्चीस आ जाता। तो पचहत्तर परसेंट का वस्तु बेचा है, पचहत्तर परसेंट की वैल्यू सवाल में कितनी है, चौरासी सौ रुपये है। ध्यान से देखो, एक वस्तु को पच्चीस प्रतिशत की हानि पर चौरासी सौ रुपये में बेचा जाता है, तो वस्तु का क्रय मूल्य बताओ। तो सौ परसेंट का खरीदा, मान लो मैंने ये बीस रुपए का खरीदा और पंद्रह रुपए में बेचा, it means कम में बेचा, तो सौ परसेंट की जगह सौ में से पच्चीस परसेंट घटाओ तो पचहत्तर परसेंट में बेचा, और पचहत्तर परसेंट की वैल्यू चौरासी सौ, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, चौरासी सौ बटे पचहत्तर। निकालना कितने की है, सौ की, तो इसमें सौ से गुणा कर दो। तो ध्यान से देखो, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौको सौ, तीन से काटोगे तो अट्ठाईस तिया चौरासी हो जाएगा, तीन दूनी छः बचा दो, अट्ठाईस चौको, अट्ठाईस दूनी छप्पन, छप्पन दूनी ग्यारह हज़ार दो सौ आ जाएगा, ये आ जाएगा। देखो चार अट्ठे बत्तीस की दो हासिल तीन, चार दूनी आठ और तीन ग्यारह, पीछे दो जीरो थे ना तो दो जीरो चिपका दो तो ग्यारह हज़ार दो सौ आंसर है। अगर आपको क्वेश्चन पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को दूसरे लोगों तक शेयर करिए, और ज़्यादा पसंद आ रहा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।
क्वेश्चन है, वर्तमान में ए और बी की आयु का अनुपात तीन अनुपात एक है, चार वर्ष पूर्व अनुपात चार अनुपात एक था। तो जो वर्तमान वाला रेशियो दिया है ना, सबसे पहले मैं उसको नोट करूंगा और ये दिया है तीन अनुपात एक, तो उसको मैं कह दूंगा कि वर्तमान में जो आयु का अनुपात है वो कितना है, तीन एक्स अनुपात एक्स। चार साल पहले, जैसे आज मैं मान लो पच्चीस साल का हूँ, तो चार साल पहले मैं कितने का रहूँगा, पच्चीस माइनस चार, इक्कीस साल का, है ना। तो तीन एक्स माइनस चार, चार साल पहले मतलब तीन एक्स में से चार घटेगा और एक्स में से भी चार घटेगा, एक्स माइनस चार। जैसे मैं पच्चीस साल का हूँ, मेरा फ्रेंड चौबीस साल का है, तो पच्चीस में से चार घटा तो इक्कीस और चौबीस में से चार घटा तो बीस, तो दोनों में से चार चार माइनस होगा। चार साल पूर्व अनुपात था चार बटे एक, गुणा कर दो तो तीन एक्स ऋण चार का एक से गुणा होगा तो ज्यों का तो तीन एक्स ऋण चार, चार का एक्स से हुआ तो चार एक्स माइनस चार चौको सोलह आ गया, है ना। अब क्या होगा, तीन एक्स उस तरफ चला जाएगा, सोलह इस तरफ चला जाएगा, तो ऋण का सोलह इस तरफ आया तो धन का सोलह हो गया माइनस चार, धन का तीन एक्स उस तरफ जाकर ऋण का हो गया तो चार एक्स माइनस तीन एक्स, चार एक्स में से तीन एक्स गया एक्स और सोलह में से चार गया बारह। पूछा क्या है कि किसकी उम्र ए की, तो मेरा ए जो था वो तीन भाग था और मेरा जो बी था, बी वाला भाई, वो एक भाग था। जब x की वैल्यू बारह आ गई तो ए तो तीन एक्स है ना, तो twelve into three that is thirty six. उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। तो ये एग्जाम के क्वेश्चन है, अगर आप तरीके समझेंगे ना तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन जरूर बनेगा। आप कॉन्सेप्ट पर, तरीके पर ध्यान दीजिए, सवाल वही का वही एग्जाम में नहीं आता है। Maths आपको सीखनी पड़ेगी, this is the reason why आप कॉन्सेप्ट पर फोकस करिए। अगला सवाल है, समबाहु त्रिभुज की भुजा वर्ग के विकर्ण के बराबर है, यदि वर्ग की भुजा 12 सेंटीमीटर है तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करो। क्वेश्चन में लिखा है कि समबाहु त्रिभुज की जो भुजा है ना वो वर्ग के विकर्ण के बराबर है, वर्ग की भुजा मुझे दी है 12। तो ध्यान से देखना, एक वर्ग एक ऐसा चतुर्भुज होता है जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं। It means इसकी चारों भुजाएं हो गई 12 सेंटीमीटर और वर्ग के विकर्ण की लंबाई होती है ए करणी दो, ए रूट टू, यानी कि वर्ग का विकर्ण हो जाएगा बारह करणी दो, है ना। वर्ग की प्रत्येक भुजा, है ना, वर्ग की प्रत्येक भुजा बराबर होती है। एक ऐसा चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं बराबर हों उसको हम वर्ग कहते हैं, ठीक है। इसके चारों कोणों पर भी नब्बे अंश का कोण बनता है। वर्ग के विकर्ण की लंबाई होती है ए करणी दो और भुजा सवाल में कितनी दी है, ए बराबर बारह, तो वर्ग के विकर्ण की लंबाई हो जाएगी बारह करणी दो। जो वर्ग के विकर्ण की लंबाई है वो समबाहु त्रिभुज की भुजा है। तो समबाहु त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है, समबाहु त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है ना वो होता है करणी तीन बटे चार गुणित भुजा का वर्ग, करणी तीन बटे चार गुणित ए का वर्ग। तो करणी तीन बटे चार ज्यों का त्यों एक ही जगह पर रख देंगे हम बारह करणी दो का वर्ग, एक ही जगह पर रख देंगे बारह करणी दो, तो बारह करणी दो का वर्ग हो जाएगा। तो करणी तीन बटे चार ज्यों का त्यों, बारह का वर्ग कितना हो गया एक सौ चवालीस, और करणी दो का वर्ग है ना, करणी दो गुणित करणी दो जब होगा ना तो रूट से रूट कैंसिल हो जाएगा, खाली दो बचेगा, तो यहाँ पर आ गया दो, ठीक है। तो चार से काटो तो चार तिया बारह बचा दो, चार छः चौबीस, छत्तीस दूनी, छत्तीस दूनी बहत्तर करणी तीन, इस क्वेश्चन का आंसर है। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। कहीं पर भी डाउट है तो वीडियो को थोड़ा आगे पीछे करके स्क्रॉल करके देख लीजिएगा। यदि दो समबाहु त्रिभुज की भुजाओं का अनुपात एक अनुपात दो है, मान लो पहले त्रिभुज की भुजा को ए वन कह दो तो एक दिया है, और दूसरे त्रिभुज की भुजा को ए टू कह दो तो इनका अनुपात दिया है एक बटे दो, तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात, तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है करणी तीन बटे चार गुणित भुजा का वर्ग, है ना। दो अलग अलग भुजा है ना, तो एक भुजा हो गई करणी तीन बटे चार ए वन का वर्ग बटे करणी तीन बटे चार ए टू का वर्ग, तो करणी तीन बटे चार और करणी तीन बटे चार कट गया। ए वन की जगह कितना है एक, तो एक का वर्ग कर दो, ए टू की जगह दो है तो दो का वर्ग कर दो, तो एक का वर्ग एक और दो का वर्ग कितना आ गया चार। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन। तो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, आज आपने सीखा समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का फॉर्मूला, वर्ग के विकर्ण की लंबाई का सूत्र होता है एक करणी दो। बहुत ही बेसिक बातें जानी, तो ये आपको नोट करते जाना है, जो जो कुछ आप नया सीखोगे ना तो आप उसके नोट्स बनाते जाइए, उसको प्रॉपर आप नोट करते जाइए, एक दिन आपका भी बहुत बेहतरीन कंटेंट होगा और कॉन्सेप्ट भी आप नए नए सीख चुके होंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, छः सही एक बटे चार प्रतिशत के सोलह सौ प्लस बारह सही एक बटे दो प्रतिशत का आठ सौ कितना होगा। ऑप्शन है, options are hundred, two hundred, three hundred and four hundred. तो देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसको पहले सही भिन्न बनाओ, प्रॉपर फ्रैक्शन बनाओ, तो छः चौको चौबीस और एक पच्चीस, तो ये हो गया पच्चीस बटा चार। प्रतिशत हटाएंगे ना तो प्रतिशत हटेगा तो नीचे आ जाएगा सौ, का मतलब गुणा यहाँ पर आ गया सोलह सौ प्लस बारह दूनी चौबीस और एक पच्चीस, तो पच्चीस बटा दो, प्रतिशत माने प्रत्येक सौ, प्रतिशत माने सौ से भाग, और का मतलब गुणा यहाँ पर आ गया आठ सौ। देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, दो जीरो से दो जीरो कट गए, चार एकम चार, चार चौको सोलह, पच्चीस चौको कितना आ गया सौ, बीच में लगा है प्लस, ऊपर के दो जीरो से ऊपर के दो जीरो कट गए, दो एकम दो, दो चौको आठ, पच्चीस चौको कितना आ गया सौ, hundred plus hundred that is equal to two hundred. This is the answer of this question. एक आयताकार खेत की लंबाई बीस प्रतिशत बढ़ा दी जाए और चौड़ाई दस प्रतिशत कम कर दी जाए तो क्षेत्रफल पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो देखो बीस प्रतिशत की जो भिन्न होती है ना, देखो लंबाई इन्होंने बढ़ाई है, लेंथ बढ़ाई है और ब्रेड्थ को कम किया है, तो कह रहा है what is the percentage change in the area, वो ये पूछ रहा है। लंबाई को बढ़ा दिया, चौड़ाई को कम कर दिया तो क्षेत्रफल में क्या प्रभाव पड़ेगा। तो बीस प्रतिशत, प्रतिशत हटाओ, प्रतिशत माने सौ से भाग, तो प्रतिशत हटेगा नीचे सौ आ जाएगा, बीस से कम बीस, बीस पंचे सौ, बीस परसेंट की भिन्न बन गई एक बटे पाँच।
चौड़ाई को 10 परसेंट कम कर दिया तो 10 प्रतिशत, प्रतिशत हटाओ, नीचे कितना आ जाएगा 100। जब भी प्रतिशत का साइन हटता है नीचे 100 आ जाता है, जीरो से जीरो कट गया तो आ गया एक बटे दस। अब यहाँ पर लिखो लेंथ, यहाँ पर लिखो ब्रेड्थ। पहली कंडीशन में लंबाई बढ़ा दी जाए, बढ़ा दी जाए मतलब प्लस, तो देखो पाँच से कितना हो गई छः, पहले लंबाई पाँच थी अब लंबाई कितनी हो गई छः, क्योंकि बढ़ा रहे हैं, चौड़ाई को कम कर रहे हैं। तो लंबाई, चौड़ाई पहले दस थी, चौड़ाई पहले दस थी, अब चौड़ाई कितनी बची नौ, ठीक है। तो क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई, तो दस पना पचास, यहाँ पर आ गया नौ छिंग चौवन। तो अब आप खुद बताओ पचास से क्षेत्रफल चौवन हो गया तो कितना बढ़ गया, चार बढ़ गया। और ये जो चार की वृद्धि हुई है वो किस पर हुई है, पचास पर, तो चार बटे पचास। और किसी भी भिन्न का प्रतिशत निकालने के लिए सौ से गुणा, तो पचास एकम पचास, पचास दूनी सौ, चार दूनी कितना आ गया आठ परसेंट। तो ऑप्शन है आठ परसेंट की वृद्धि, एरो ऊपर जा रहा है, आठ परसेंट की कमी, दस परसेंट की वृद्धि, दस परसेंट की कमी। तो जब पचास से क्षेत्रफल चौवन हो गया तो ऑब्वियस सी बात है वृद्धि होगी, तो एट परसेंट की वृद्धि इसका आंसर होगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर आप चैनल पे नए व्यूवर्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दूसरे लोगों तक जरूर शेयर करिएगा। अगला क्वेश्चन है question number nine, under root तीस पच्चीस बटे पच्चीस बराबर क्या होगा, वर्गमूल तीस पच्चीस बटे पच्चीस। तो आप कहोगे सर पच्चीस तो पाँच का वर्ग होता है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ पचम पच्चीस, मतलब यहाँ से पाँच बाहर निकलेगा, ये किसका वर्ग होगा। तो तीस पच्चीस को देखकर मेरे दिमाग में एक चीज़ आ रही है, देखो जिन संख्याओं के आखिरी में पच्चीस होता है ना, मतलब वो ऐसी संख्या का वर्ग होते हैं जिनके इकाई का अंक पाँच हो। तो ये तीस पच्चीस जो है ना, ये पचपन का वर्ग है। अब कैसे समझ में आया मैं अभी आपको बताता हूँ। तो देखो जब पचपन का वर्ग हम निकालते थे तो पाँच का वर्ग कितना हो गया, पाँच का वर्ग हो गया पच्चीस, और दहाई का अंक पाँच है, पाँच में मैं एक जोड़ता था तो पाँच और एक कितना हो गया छः, छः पंचे तीस। तो इस तीस को जब मैंने ब्रेक कराना तो तीस को मैंने ब्रेक किया पाँच छक्का तीस, तो मुझे समझ में आया कि पाँच छक्का तीस है, मतलब जब मैंने पाँच में एक बढ़ाया था तो छः हुआ था, तो पाँच छक्का तीस हो गया था। तो तीस पच्चीस जो है वो पचपन का वर्ग है। तो यहाँ पर जो पेयर बनेगा ना वो बनेगा पचपन गुणित पचपन, तो यहाँ से बाहर निकलेगा ऊपर से पचपन और नीचे से पाँच, पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच, ग्यारह इस क्वेश्चन का आंसर होगा। तो बी ऑप्शन इसका आंसर है। क्वेश्चन है बहत्तर ग्राम और जीरो दशमलव तीन छः किलोग्राम से अनुपात बताइए। तो ऊपर रहेगा आपका बहत्तर ग्राम, है ना, और बटे में कितना आएगा, बटे में आएगा जीरो दशमलव तीन छः किलोग्राम। कितना आएगा, जीरो दशमलव तीन छः किलोग्राम। और हम जानते हैं कि एक किलोग्राम में, एक किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं, एक हज़ार ग्राम होते हैं। जब ऊपर ग्राम है तो नीचे भी ग्राम में कन्वर्ट करेंगे। तो मैंने सबसे पहले क्या किया, देखो ध्यान से, सबसे पहले मैंने लिखा बहत्तर और नीचे से दशमलव हटाया तो दशमलव के बाद कितने अंक है, दो, तो ऊपर आ गए दो जीरो। अब छत्तीस, एक किलोग्राम में कितने ग्राम, एक हज़ार, तो छत्तीस में आप एक हज़ार का गुणा कर दो, तो ऊपर वाला भी ग्राम हो गया और नीचे वाला भी ग्राम हो गया, दोनों सेम यूनिट के हो गए, है ना। दो जीरो से दो जीरो कट गए, छत्तीस से कम छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, दो एकम दो, दो पंचे दस, तो ऊपर आ गया एक और नीचे आ गया पाँच, तो आंसर है वन इस टू फाइव। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching this video. आपका वीडियो देखने का दिल से धन्यवाद। मैं आपको दिल से धन्यवाद देखता हूँ जिन, देता हूँ जिन्होंने वीडियो को पूरा एंड तक देखा। आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।